Hello everyone, welcome to MWB. आज का आपका जो डिक्टेशन है ये 85 वर्ड पर मिनट की स्पीड से बोला जाएगा। अगर आप डिक्टेशन नहीं भी लिख पाते हैं तो बहुत ज़्यादा हतोत्साहित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। डिक्टेशन में बहुत ही अच्छे शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। हो सकता है इस वजह से आप कई बार शब्दों में उलझ कर स्पीड ना लिख पाएँ, तो घबराने की कोई बात नहीं है। आपका डिक्टेशन आपको हर तरीके के तैयार करने हैं, इसलिए इस उद्देश्य के साथ इसको आपको दिया जा रहा है। अगर आप नहीं लिख पाते हैं तो दोबारा लिखने का प्रयास ज़रूर करें और जो भी शब्द आपसे नहीं बने हैं उनको दोबारा लिखने की कोशिश करिएगा। आपका जो ओरिजिनल डिक्टेशन है वो स्टार्ट होगा फाइव सेकेंड्स बाद। विश्व व्यवस्था के अंतर्गत विभिन्न समाज विद्यमान हैं, जिनकी भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर अलग-अलग संस्कृतियाँ व पहचानें कायम हैं। विश्व के समाजों की चर्चा के दौरान दक्षिण एशियाई समाजों की बात करना अपरिहार्य हो जाता है। यहाँ विश्व की लगभग एक चौथाई जनसंख्या हिमालय के आंचल से हिंद महासागर तक और अरब सागर से बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत है। इस दक्षिण एशियाई समाज के ताने बाने में भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान व मालदीव की विविध सांस्कृतिक गतिविधियाँ की विविध सांस्कृतिक गतिविधियों एवं पहचान को सम्मिलित किया जाता है। ध्यातव्य है कि दक्षिण एशिया विश्व के सर्वाधिक विविधता वाले क्षेत्रों में से एक है। अतः इस क्षेत्र की बहुलता को एक खांचे में समेटना अत्यंत दुर्लभ कार्य है। यह क्षेत्र संस्कृतियों व पहचानों के समाहार का एक अनूठा बिंदु है, जो भाषा, नृजातीयता, धर्म व क्षेत्र की विविधताओं के बावजूद एक ओर जहाँ समानता व सह अस्तित्व धारण किए हुए है तो वहीं दूसरी ओर कुछ असमानताएँ भी हैं।
समानता व असमानता के सम्मिश्रण का यही गुण इस दक्षिण एशियाई क्षेत्र की खूबसूरत समेकित संस्कृति के रूप में परिलक्षित होता है। इस क्षेत्र की सांस्कृतिक विभिन्नता व समानता को भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में देखें तो हिंदकुश, कैलाश व हिमालय पर्वत की श्रृंखलाओं में जहाँ एक समान मौसमी दशाएँ होने के कारण भारत, नेपाल, भूटान और पाकिस्तान आदि के पर्वतीय इलाकों में लगभग एक समान खान पान और वेशभूषा दिखती है तो वहीं भारत व श्रीलंका के मध्य तटीय क्षेत्र की भौगोलिक एकता परिलक्षित होती है, जो वहाँ की जीवन शैली में दिखाई देती है। ऐसे ही संपूर्ण दक्षिण एशिया में मैदानी, पठारी, मरुस्थलीय भाग एवं अनेक द्वीपीय क्षेत्र इस भूभाग की प्राकृतिक मधुरिमा एवं सौंदर्य को और अधिक निखारते हैं। गंगा, सिंधु एवं ब्रह्मपुत्र जैसी सदा नीरा नदियाँ एक देश से दूसरे देश अविरल बहती हुई उस क्षेत्र के सह अस्तित्व की पैरवी करती हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्र की सांस्कृतिक विविधता के ऐतिहासिक व धार्मिक पहलू पर बात की जाए तो सिंधु घाटी सभ्यता का उदय और उत्थान दोनों भारत पाकिस्तान में साझा रूप से हुए। भारत में बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म का उत्थान हुआ। बौद्ध धर्म को सम्राट अशोक की पुत्री संघमित्रा ने श्रीलंका में प्रचारित व प्रसारित किया तो भूटान में भी बौद्ध धर्म तिब्बती परंपरा से निकटता के साथ प्रचलित है। नेपाल का भारत के साथ रोटी बेटी का संबंध है। हिंदू धर्म ग्रंथ रामायण के प्रसंगों को श्रीलंका व नेपाल के संदर्भ में देखा जा सकता है। वहीं खैबर दर्रे से अरब, तुर्क, मंगोल आक्रमणकारियों का आगमन हुआ, जो मुस्लिम अनुयायी थे।
शक, कुषाण, हूण आदि विदेशी आक्रांता भी इस धरा पर आकर यहाँ के हो गए। इन बातों के बावजूद इस क्षेत्र में विभिन्न स्तरों पर संघर्ष भी मौजूद हैं, जैसे हिंदू धर्म में जाति प्रथा के रूप में उत्तर से दक्षिण भारत तक जातीय संघर्ष विद्यमान है। साथ ही पाकिस्तान में बलोच, पश्तून समुदायों का संघर्ष अनवरत जारी है। एक कबीलाई राष्ट्र अफ़गानिस्तान विभिन्न नृजातीय समूहों व तालिबान जैसे उग्रवादी संगठन के मध्य लोकतांत्रिक ताकतों के लिए संघर्षरत है। मुस्लिम समुदाय का शिया, सुन्नी, अहमदी आदि वर्गों में विभक्तिकरण हुआ है और ये भी परस्पर संघर्ष की स्थिति में हैं। इस क्षेत्र की भाषाई विविधता एवं उसके तमाम पहलुओं पर नज़र डालें तो यह प्रतीत होता है कि दक्षिण एशियाई समाज भाषा के क्षेत्र में बहुत ही समृद्ध एवं अग्रणी रहा है, जहाँ भारत में विश्व की प्राचीनतम भाषाओं में से तमिल व संस्कृत को सम्मिलित किया जाता है तो वहीं भारतीय संविधान के तहत 22 भाषाओं को औपचारिक रूप से सूचीबद्ध किया गया है। भारतीय राज्य क्षेत्र में भाषा पहचान का एक प्रमुख माध्यम रही है, जिसकी परिणति में हम विभिन्न राज्यों के निर्माण को समझ सकते हैं। इसी तरह पाकिस्तान में उर्दू, पंजाबी, सिंधी, पश्तो आदि भाषाओं का प्रयोग भी भारत जैसा ही होता है। नेपाल में तो हिंदी व पहाड़ी भाषाओं का अनूठा संगम मौजूद है। तो श्रीलंका में तमिल व सिंहली भाषा का न केवल प्रयोग होता है, बल्कि स्थानीय लोगों की पहचान का ये बड़ा माध्यम है।
इसी क्रम में खाने पीने के मामले में समूचे क्षेत्र का मसालों एवं जायकों से लगाव रहा है, लेकिन अनेक प्रकार की जलवायवीय स्थितियों के कारण क्षेत्र के खान पान की प्रकृति में भी विविधता बहुतायत में मिलती है, जिसके तार धार्मिक पहलुओं के साथ साथ स्थानीय अस्मिता से भी जुड़े हैं। इसी तरह क्षेत्र में वेशभूषा व पहनावे का सम्मिलित प्रभाव एक दूसरे की संस्कृति में देखा जा सकता है, जहाँ धोती कुर्ता, सलवार कमीज़, लुंगी आदि परिधान न केवल विविधता को दर्शाते हैं, वरन भौगोलिक आवश्यकताओं की महत्ता को भी समझाते हैं। दरअसल इस क्षेत्र में विश्व की लगभग समस्त प्रकार की जलवायवीय विविधता का एक सुचारू पारितंत्र पाया जाता है, जो यहाँ के संसाधनों को धनवान बनाता है। स्टॉप।